Hello guys, welcome to my new blog. तो फ्रेंड्स, आज हम आए हुए हैं गेहूं का खेत और हमारे पीछे आप देख सकते हैं यहाँ पे सरसों है। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि गेहूं में बहुत सारे चूहे लग चुके हैं और आज आज हम आपको बताएंगे कि चूहे को आप कैसे अपने खेतों से भगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारे खेतों में जो है कि गेहूं में काफ़ी चूहे लग चुके हैं और जो कि चूहा जो है कि गेहूं का जो शीशा होता है ऊपर में, तो वह सभी खा जाता है। तो आज हम बताएंगे कि आप इस चूहे को कैसे अपने खेतों से भगा सकते हैं हमेशा के लिए।
तो फ्रेंड्स, अभी हम हैं अपने खेतों में और यह हमारा गेहूं है। आप देख सकते हैं इसमें जो ये शीशा है और यही जो है कि गेहूं का जितना भी शीशा है यह सब जो है कि चूहा खा जाता है। और तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है कि हमारे गेहूं में बहुत सारे शीशा निकल चुका है। आप ये जो देख सकते हैं चूहा इसी को इसी जगह से खा लेता है। और ऐसे ऐसे बहुत जगह हैं समूचे गेहूं में बहुत सारे चूहे लगते हैं और गेहूं का ऊपर का जो ये भाग है इसको इसको खा जाता है। तो आज हम आपको बताएंगे कि आप कैसे इसको रोक सकते हैं और अपने चूहे को जो है कि अपने खेतों से हमेशा के लिए भगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे गेहूं का खेत है और काफ़ी सुंदर है, दूर दूर तक है और इसमें बहुत सारे चूहे लगे रहते हैं फ्रेंड्स। और हम चूहे से अभी परेशान हैं, अभी जो है कि इसका गेहूं का जो ऊपर का भाग ही खा जाता है। तो आज हम बताएंगे और इसमें आसान सा उपाय हम करेंगे जो कि चूहा आपके खेतों में नहीं आए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे और आपको इसमें जो है कि बहुत सारे मांद भी हैं, चूहे का बिल, चूहे का बिल है, उस बिल से जो है कि चूहा निकलता है और यहाँ से गेहूं को चट कर जाता है। तो हम आपको बताएंगे कि आप कैसे इसको बचा सकते हैं। आप देख सकते हैं गेहूं का शीशा कितना सुंदर लग रहा है देखने में और इसको जो है कि चूहा ऊपर से ही खा जाता है। तो आज हम इसी पर बात करेंगे फ्रेंड्स और आप हमारे वीडियो में बने रहिए। आप देख सकते हैं यहाँ शीशा कितना सुंदर लग रहा है गेहूं का और जब इसको चूहा खा जाएगा तो इसका कोई यूज नहीं होता है, गेहूं दोबारा तो नहीं होगा। और काफ़ी परेशान करके रख दिया है चूहा। और आप देख सकते हैं यहाँ पे सरसों भी है और सरसों का खेत इसमें बीच बीच में सरसों है और यहाँ पे गेहूं है और गेहूं में बहुत सारे चूहे लगे रहते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आप हम आपको बताएंगे आप आसान सा उपाय आप भी कर सकते हैं। अगर आपके खेतों में बहुत सारे चूहे हैं और आपके गेहूं को जो नुकसान कर रहा है तो आप भी इस उपाय को कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अभी हम अपने गेहूं के खेत में हैं और आज हम आपको बताएंगे चूहे जो है कि गेहूं काटता है तो आप कैसे उसका उपाय कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दें कि सबसे पहले आपको शक्कर लाना है जो कि आप दुकान में मिल जाएगा।
शक्कर, और उस शक्कर को ला के छोटे छोटे टुकड़े करना है। और आप केस जो है कि नाई की दुकान में आपको केस मिलेगा छोटा छोटा, उसको केस को लाना है और फिर उसको कैंची से छोटा छोटा काट के उस शक्कर में जो मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद आप उसमें तेल या फिर घी उसमें दे सकते हैं और उसमें छोटे छोटे गुल्ली बना देना है। और आपका जहाँ पर भी चूहे लगते हैं, जहाँ गेहूँ आपका काट रहा है, तो आपको वहाँ पे जाके रख देना है और जहाँ पे चूहे का बिल हो वहाँ पर भी रख देना है। जब वह चूहा आएगा तो उसको उसको खाएगा और खाने के बाद वह दोबारा आपके खेतों की तरफ नहीं मुड़ेगा, क्योंकि उस शक्कर में जो छोटे छोटे आप बाल देते हैं ना, उस बाल से उसके मुंह में जाके अटक जाता है। अटकने के बाद वह तो ना पानी पी सकता है ना भोजन कर सकता है, जिसके कारण वह दो तीन दिन में मर जाता है। इस कारण उससे आपको छुटकारा चूहे से मिल जाएगा। यह हंड्रेड परसेंट उपाय आप करके देखिए आप। तो फ्रेंड्स आपको बता दें कि हमारे जो है कि गेहूं के खेत में काफ़ी चूहे लग रहे थे और हमने इस ट्रिक को आजमाया है और काफ़ी हद तक हमको सफलता मिली है। आप देख सकते हैं इसमें बहुत सारे चूहे लग रहे थे। जिस दिन से हम इसका प्रयोग किए हैं और इसमें काफ़ी चूहा जो है कि कम हो चुका है और मेरा गेहूं भी कटना बंद हो चुका है। तो यहाँ अभी जो है कि गेहूं काफ़ी सुंदर देखिए है और कुछ दिन पहले यहाँ पे जो है कि चूहे का बिल बहुत सारा था और उसमें चूहे भी थे और आसपास के गेहूं का जो है कि खा लिया करता था। तो इस ट्रिक को हम हंड्रेड परसेंट आजमाए हैं, आपको भी आजमाना है। अगर आपके खेतों में बहुत सारे चूहे लग चुके हैं तो आप इस ट्रिक को आजमाइए और फिर देखिएगा आपका इसका इसका उपाय कैसा लगता है। तो फ्रेंड्स मिलेंगे कल एक और नए ब्लॉग वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। थैंक यू, धन्यवाद।